हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज इस वीडियो में हमारे पास आ चुका है गूगल का लेटेस्ट स्मार्टफोन Pixel 7a, जो कि अमेजिंग features के साथ आता है। ये फोन दिखने में भी काफी ज्यादा सुंदर है, ये सी कलर जो है वो काफी अच्छा दिखता है। और आज इस वीडियो में मैं आपको इस फोन के 40 से ज्यादा अमेजिंग features बताने वाला हूं। तो अगर आप इस फोन में इंटरेस्टेड हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और मुझे बताइएगा नीचे कमेंट्स में कि आपको कौन सा फीचर सबसे ज्यादा अच्छा लगा। चलिए जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको बता दूं कि इस फोन में अब आपको फेस अनलॉक का फीचर देखने के लिए मिल जाता है। Pixel 6a में वो फीचर आपको नहीं मिल रहा था। सेटिंग्स में अगर आप सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी के अंदर जाते हैं, यहाँ पर डिवाइस लॉक के अंदर आपको फेस अनलॉक सेटअप करने का ऑप्शन मिल जाता है। इवन इन डिस्प्ले वाला फिंगरप्रिंट सेंसर भी है जो कि काफी अच्छे से काम करता है। इस फोन में बाय डिफॉल्ट मैंने नोटिस किया कि जो वॉलपेपर लगा आता है वो उतना सुंदर नहीं दिखता, लेकिन ये वाला वॉलपेपर, लाइव वॉलपेपर अगर आप देखेंगे काफी ज्यादा अच्छा दिख रहा है। इसमें बोट भी आप देख सकते हैं जो कि हमेशा चलती रहती है। अब ऐसे बहुत सारे अमेजिंग लाइव वॉलपेपर्स भी इस फोन में दिए गए हैं। होम स्क्रीन के ऊपर लॉन्ग टैप करके अगर आप वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर चेंज वॉलपेपर्स के अंदर जाते हैं, यहाँ पर आपको लिविंग यूनिवर्स का एक ऑप्शन मिलता है। तो यूनिवर्स से related different different live wallpapers आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। इस फोन में दोस्तों आपको हाई रिफ्रेश रेट वाला डिस्प्ले भी दिया गया है। Pixel 6a में आपको सिर्फ 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता था, लेकिन यहाँ पर सेटिंग्स में डिस्प्ले के अंदर अगर आप जाते हैं तो एक स्मूथ डिस्प्ले नाम का ऑप्शन आपको मिल जाता है। इसको अगर आप एनेबल करते हैं तो फोन जो है 90 हर्ट्ज के ऊपर स्विच हो जाता है। बाय डिफॉल्ट ये डिसेबल है तो इसको जरूर से एनेबल कर लीजिए। और 90 हर्ट्ज एक्चुअली इस फोन में काफी ज्यादा प्रीमियम फील होता है। इस फोन में जो आइकन्स हैं इसके ऊपर भी आप एक इफेक्ट लगा के इनको और सुंदर बना सकते हैं। सेटिंग्स में अगेन वॉलपेपर एंड स्टाइल में अगर आप जाते हैं तो नीचे आपको थीम्ड आइकन्स का एक ऑप्शन मिलता है, इसको बस आपको एनेबल कर देना है। उसके बाद आपके सारे होम स्क्रीन आइकन्स जो हैं इस तरीके के शेप में चेंज हो जाएंगे। बेसिकली जो कलर आपने सेलेक्ट किया है पूरे फोन के लिए वही कलर आपका इन आइकन्स में भी अप्लाई हो जाएगा। कुछ यूनिक विजेट्स भी यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। होम स्क्रीन के ऊपर लॉन्ग टैप करके अगर आप विजेट्स के अंदर जाते हैं, एक विजेट जो मुझे बहुत ज्यादा अच्छा लगा वो है बैटरी का विजेट। अगर आपने ईयरफोन्स TWS वगैरह कनेक्ट किए हैं तो आप इस बैटरी विजेट में हर चीज की बैटरी का लाइफ स्टेटस देख सकते हैं। जैसे कि iOS में आपको ऑप्शन मिलता है वैसा ही विजेट आपको यहाँ पर भी दिया गया है। एक और बहुत अच्छा विजेट यहाँ पर now playing history का आपको मिल जाता है। बेसिकली फोन के आसपास जो भी सॉन्ग्स प्ले हो रहे हैं फोन उनको आइडेंटिफाई करके एक लिस्ट तैयार कर देता है। अगर आपको याद आता है कि यार कोई सॉन्ग मैंने सुना था जो कि बहुत अच्छा लगा मुझे लेकिन बाद में गाना याद नहीं आता, तो फोन आपको हेल्प कर देगा कि कौन कौन से सॉन्ग्स आपके अराउंड प्ले हुए थे और आप उनमें से सॉन्ग्स को आसानी से प्ले कर सकते हैं। इस फोन में आपको AOD मतलब कि ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का सपोर्ट भी मिलता है। बाय डिफॉल्ट उसको भी डिसेबल रखा गया है। सेटिंग्स में डिस्प्ले के अंदर अगर आप लॉक स्क्रीन के अंदर जाते हैं, यहाँ पर आपको always show time and info का ऑप्शन मिल जाता है। इसको अगर आप एनेबल करेंगे तो आपका ऑलवेज ऑन डिस्प्ले एनेबल हो जाएगा। कुछ इस तरीके का बेसिक AOD है, इसको आप ज्यादा कस्टमाइज नहीं कर सकते, लेकिन सारी इंपॉर्टेंट चीजें यहाँ पर आपको दिख जाती हैं। डिस्प्ले सेटिंग्स के अंदर एक और फीचर है जो मुझे बहुत अच्छा लगता है, स्क्रीन टाइम आउट के अंदर अगर आप जाते हैं तो यहाँ पर आप स्क्रीन अटेंशन को एनेबल कर सकते हैं। अगर आप फोन के ऊपर रीडिंग कर रहे हैं तो जनरली आपको फोन के ऊपर बार बार टैप करना पड़ता है ताकि आपका फोन लॉक ना हो, क्योंकि आपने जो भी टाइमर सेट किया है थर्टी सेकंड्स का मान लीजिए, उसके बाद फोन ऑटोमेटिकली लॉक हो जाता है। उस चीज से बचने के लिए स्क्रीन अटेंशन का फीचर आपको हेल्प कर देता है। इसको अगर आपने इनेबल किया है तो फोन तब तक लॉक नहीं होगा जब तक आप अपने फोन की तरफ देख रहे हैं। एक और बहुत ही यूनिक और यूजफुल फीचर आपको ऑटो रोटेशन के लिए मिलता है। अगर आप ऑटो रोटेशन को एनेबल रखते हैं तो आपको बहुत प्रॉब्लम आती है जब आप फोन को लेट के यूज कर रहे हैं, फोन की स्क्रीन बार बार रोटेट होती रहती है। इस फोन में आप फेस डिटेक्शन को एनेबल कर सकते हैं ऑटो रोटेट फीचर के लिए। बेसिकली फोन जो है फेस को डिटेक्ट करेगा, उसके हिसाब से स्क्रीन को रोटेट करेगा। अगर आप लेट के फोन यूज कर रहे हैं तो फोन की स्क्रीन रोटेट नहीं होगी, क्योंकि फोन डिटेक्ट कर देगा कि फोन अभी भी आपके फेस के हिसाब से सीधी पोजीशन में है। कैमरा का एक बहुत ही जबरदस्त फीचर आपको इस फोन में देखने के लिए मिलता है मोड्स के अंदर फोटोस्फीयर का। आप इस फोन की हेल्प से एक 360 डिग्री टाइप का फोटो कैप्चर कर सकते हैं। उसके लिए ऑब्वियसली आपको बार बार फोटो को एक को कैप्चर करना पड़ेगा, लेकिन फोन एआई की मदद से काफी अच्छे तरीके से कलर्स को एडिट वगैरह करके एक फोटो बना देता है और ऑलमोस्ट आपको 360 डिग्री व्यू जैसा फील होता है। काफी अच्छी क्वालिटी की फोटो आती है। कैमरास के अंदर एक और बहुत ही जबरदस्त फीचर आपको वीडियोस के अंदर स्टेबलाइजेशन का मिलता है। अब इस फोन में स्टेबलाइजेशन के डिफरेंट डिफरेंट मोड्स आपको दिए गए हैं। अगर आप चाहें तो इस तरीके का normal standard stabilization mode use कर सकते हैं, लेकिन अगर आप किसी चीज को स्टेबल शूट करना चाहते हैं तो आप लॉक्ड स्टेबलाइजेशन मोड यूज कर सकते हैं। अगर आप भाग के किसी चीज को या फिर बहुत ही फास्ट मूविंग ऑब्जेक्ट को स्टेबल वीडियो रिकॉर्ड करना चाहते हैं उसके लिए एक्टिव स्टेबलाइजेशन मोड है, या फिर अगर आप पैन शूट कैप्चर कर रहे हैं उसके लिए सिनेमैटिक पैन का एक ऑप्शन दिया गया है। सिनेमैटिक पैन का एक सैंपल भी आप यहां पर देख सकते हैं। इस फोन की बैक के ऊपर टैप करके भी आप कुछ एक्शंस परफॉर्म कर सकते हैं। सेटिंग्स में अगर आप सिस्टम के अंदर जेस्चर्स के अंदर जाते हैं, यहां पर आपको quick tap to start actions का एक ऑप्शन मिलता है। इसको अगर आप एनेबल करेंगे तो यहां से आप सेलेक्ट कर पाएंगे कि कौन सा एक्शन परफॉर्म करना है। यहां पर जैसे अगर आप देखेंगे, जैसे ही मैं फोन की बैक के ऊपर डबल टैप करता हूं तो एक स्क्रीनशॉट कैप्चर हो जाता है। ऐसे ही आपके पास यहाँ पर काफी सारे ऑप्शंस दे रखे हैं। अगर आप रिसेंट्स विंडो में हैं तो यहाँ पर भी एक बहुत यूजफुल फीचर आपको मिलेगा जो कि है सिलेक्ट का। अगर आप इसके ऊपर टैप करते हैं तो जितनी भी चीजें आपकी विंडो में दिख रही हैं उन चीजों को आप आगे शेयर कर सकते हैं। जैसे कि कोई टेक्स्ट अगर आपको कॉपी करके कहीं भेजना है या फिर किसी भी इमेज को अगर आपको सेलेक्ट करके किसी को शेयर करना है तो वो चीजें आप डायरेक्टली रिसेंट्स में से कर सकते हैं। और रिसेंट्स विंडो में ही एक और अच्छा फीचर आपको मिल जाता है, अगर आप किसी चीज का लिंक शेयर करना चाहते हैं, जैसे कि आपने क्रोम ओपन किया है, इस पेज का लिंक आपको किसी के साथ शेयर करना है, उसका भी डायरेक्ट ऑप्शन आपको यहां पर दिया गया है। आप सिंगल टैप में इस लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, जिस भी कॉन्टैक्ट को शेयर करना है उसके ऊपर टैप कर सकते हैं। इस फोन में जो ऑडियो रिकॉर्डर आपको दिया गया है दोस्तों, वो मैजिकल कैपेबिलिटीज के साथ आता है।
जब भी आप कोई ऑडियो को रिकॉर्ड करते हैं, फोन साथ में उसको ट्रांसक्राइब भी करता रहता है, एक ट्रांसक्रिप्ट तैयार करता रहता है। जैसे कि यहाँ पर एक मैंने छोटी सी रिकॉर्डिंग की, फोन ने ऑटोमेटिकली यहाँ पर ट्रांसक्रिप्ट कर दिया कि मैंने क्या-क्या बोला। और अगर मैं चाहूँ, अगर मेरे पास बहुत सारी रिकॉर्डिंग्स हैं, मैं इन रिकॉर्डिंग्स के अंदर सर्च भी कर सकता हूँ, मतलब जो मैंने बोल के रिकॉर्ड किया है उसको मैं यहाँ से सर्च कर सकता हूँ, क्योंकि फोन ने इसका यहाँ पर ट्रांसक्रिप्ट तैयार कर रखा है। इस फोन को आप अपनी वॉइस से भी काफी अच्छे से कंट्रोल कर सकते हैं। इस फोन में आपको एक क्विक फ्रेजेस का ऑप्शन मिलता है, अगर आप सेटिंग्स में सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा। इसकी मदद से आप अलार्म्स और कॉल्स को वॉइस से कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपका अलार्म बज रहा है तो सिर्फ स्टॉप बोल दीजिए, अलार्म ऑटोमेटिकली स्टॉप हो जाएगा, या फिर स्नूज बोल दीजिए, अलार्म आपका स्नूज हो जाएगा। ऐसे ही जब भी कोई इनकमिंग कॉल आ रही है तो जस्ट आपको आंसर बोल देना है, कॉल आपकी आंसर हो जाएगी। डिक्लाइन बोल देना है डिक्लाइन करने के लिए, और साइलेंस बोल देना है अगर आप कॉल को म्यूट करना चाहते हैं। अब ये तो सिर्फ अलार्म्स और कॉल्स के लिए था, आप पूरे फोन को भी वॉइस से कंट्रोल कर सकते हैं। उसके लिए आपको सेटिंग्स में वॉइस एक्सेस सर्च करना है। इस फीचर को यूज करके आप पूरे फोन को ही अपनी आवाज से कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको करके दिखाता हूं, इसको अगर मैं एनेबल करता हूं, go back, home, open YouTube, scroll down, show grid, 5, 8। इस तरीके से दोस्तों बहुत ही आसानी से आप अपने फ़ोन को वॉइस की मदद से एक्सेस कर सकते हैं। फ़ोन के डायलर में अगर आप जाते हैं, यहाँ पर 3 बार्स के ऊपर टैप करके अगर सेटिंग्स में जाते हैं तो साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर आपको लाइव कैप्शन का एक ऑप्शन दिया गया है। इसको अगर आप एनेबल करते हैं तो इसके अंदर एक अच्छा फीचर आपको कैप्शन कॉल्स का मिल जाता है। अगर आप चाहें तो आपको जो भी इनकमिंग कॉल आ रहा है उसमें सामने वाला पर्सन जो भी बोल रहा है उसके भी कैप्शन एनेबल कर सकते हैं। मतलब आपको फोन के ऊपर लिखा हुआ मिलेगा जो भी सामने वाला पर्सन बोल रहा है। अगर आप फोन को कान के ऊपर नहीं लगा सकते तो उस केस में ये ऑप्शन काफी ज्यादा यूजफुल है। अब अगर आप इस कैप्शन कॉल्स के फीचर को यूज करेंगे तो उसके लिए रिस्पॉन्स देने के लिए आपको वॉइस फॉर टाइप्ड रिस्पॉन्सेज का ऑप्शन भी मिलता है। बेसिकली आप कीबोर्ड के अंदर टाइप करके वॉइस रिस्पॉन्स सेंड कर सकते हैं। आपको बस टाइप करके सेंड कर देना है जो भी रिस्पॉन्स आपको भेजना है और एक ऑटोमेटेड वॉइस आपका रिस्पॉन्स जो है पढ़ के सामने वाले को सुना देगी। तो इस तरीके से बिना फोन को कान के ऊपर लगाए, बिना ऑडियो को यूज किए भी आप इस फोन में कॉल्स कर सकते हैं। साउंड एंड वाइब्रेशन में कॉलिंग के लिए एक और अच्छा ऑप्शन दिया गया है क्लियर कॉलिंग का। इस ऑप्शन को भी जरूर से एनेबल रखिए, क्योंकि इस ऑप्शन को जब आप एनेबल रखते हैं तो बैकग्राउंड नॉइसेस को फोन काफी हद तक सप्रेस कर देता है। कॉलिंग के टाइम पे आपको काफी ज्यादा क्लियर आवाज मिलेगी और प्राइवेसी भी आपकी बनी रहेगी, क्योंकि बैकग्राउंड की जो भी आवाजें हैं वो कॉल के अंदर आपकी ट्रांसफर नहीं होंगी। रिसेंट ऐप्स में अगर आप जाते हैं तो किसी भी ऐप के ऊपर टैप करके आप पोज ऐप का ऑप्शन भी यूज कर सकते हैं। बेसिकली अगर आप चाहते हैं कि कोई ऐप की नोटिफिकेशंस आपको अगले 24 आवर्स तक ना आए तो उस ऐप को आप पोज कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप चाहते हैं कि व्हाट्सएप की नोटिफिकेशंस आपको आज के लिए ना दिखें तो उसको आप पोज कर सकते हैं, जिसके मैंने अभी किया, और यहाँ पर ये ग्रेड आउट हो जाएगा ऐप भी। इसको अगर आप ओपन करेंगे तो आपको बताएगा कि ये ऐप को पोज किया गया है। यहाँ से आप इसको अनपोज करके वापस से यूज कर पाएंगे। बाय डिफॉल्ट अगर आप इस फोन में पावर की को लॉन्ग टैप करते हैं तो आपका पावर मेन्यू नहीं आता, बल्कि गूगल असिस्टेंट ऑन हो जाता है। पावर मेन्यू को अगर आपको यूज करना है, वैसे एक शॉर्टकट है पावर मेन्यू और वॉल्यूम अप की को आप टैप कर सकते हैं, लेकिन उससे भी आसान एक ऑप्शन आपको मिल जाता है। अगर आप नोटिफिकेशन सेंटर में जाते हैं तो यहाँ पर आपको पावर मेन्यू का ऑप्शन दिया गया है और इस पावर मेन्यू में एक बहुत ही यूजफुल ऑप्शन मुझे लॉकडाउन ऑप्शन लगता है। अगर आप किसी ऐसी जगह पर हैं जहां पर आप चाहते हैं कि कोई भी दूसरा पर्सन आपका फोन यूज ना करे और थोड़ा अनसिक्योर लोकेशन पे है, तो इसको आप एनेबल कर सकते हैं। इसके बाद आपका फेस अनलॉक फिंगरप्रिंट सेंसर काम करना बंद कर देगा, कोई भी नोटिफिकेशंस लॉक स्क्रीन के ऊपर दिखाई नहीं देंगी। जब तक आप अपने फोन को एक बार वापस से अनलॉक नहीं करते अपने पैटर्न या पिन के साथ, तब तक आपका फोन पूरा लॉकडाउन मोड में चला जाएगा। इस फोन में आप अपने रूल्स भी सेटअप कर सकते हैं। सेटिंग्स में अगर आप सिस्टम के अंदर जाते हैं, यहाँ पर आपको रूल्स का ऑप्शन दिया गया है। अगर आप चाहते हैं कि किसी लोकेशन के ऊपर जब आप पहुंचते हैं तो ऑटोमेटिकली डीएनडी एनेबल हो जाए या फोन साइलेंट हो जाए या फिर वाइब्रेशन मोड एनेबल हो जाए। ऐसे ही लोकेशन की जगह अगर आप वाईफाई नेटवर्क के लिए कोई ऑप्शन सेलेक्ट करना चाहते हैं तो जब भी इस वाईफाई से फोन कनेक्ट होगा उसके लिए भी आप कोई रूल एनेबल कर सकते हैं, जिससे आपकी लाइफ काफी आसान हो जाएगी, आपको बार बार सेटिंग को चेंज नहीं करना पड़ेगा। उसी के साथ दोस्तों, वैसे तो एक 5G smartphone है, इस फोन में 5G की कनेक्टिविटी आपको मिल जाती है, लेकिन अगर आप 4G भी इस फोन में यूज करते हैं तो आपको अच्छी कनेक्टिविटी मिलेगी। 4G plus carrier aggregation का सपोर्ट इसमें आपको दिया गया है, तो नेटवर्क स्पीड आपको यहाँ पर अच्छी खासी मिल जाएगी। एक और नया और यूजफुल ऑप्शन आपको इस फोन में दिया गया है। सेटिंग्स में साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर वाइब्रेशन एंड हैप्टिक्स के अंदर आपको ये मिलेगा अडेप्टिव अलर्ट वाइब्रेशन का। बेसिकली फोन जो है वो डिटेक्ट कर देता है अगर आपका फोन किसी फ्लैट सरफेस मतलब टेबल वगैरह के ऊपर पड़ा है तो फोन की वाइब्रेशन स्ट्रेंथ काफी कम हो जाती है और सिर्फ साउंड आपको सुनाई देती है। लेकिन अगर आपका फोन आपकी जेब में है, आपकी बॉडी के साथ टच कर रहा है, उस केस में वाइब्रेशन स्ट्रेंथ बढ़ जाती है ताकि आपको ज्यादा वाइब्रेशन फील हो और ज्यादा वाइब्रेशन से आपको पता चल जाए। इस फोन में नया वाला वन हैंडेड मोड भी आपको मिल जाता है जो कि आईओएस के रीचेबिलिटी जैसा फीचर है। सेटिंग्स में सिस्टम के अंदर अगर आप जेस्चर्स के अंदर जाते हैं तो यहाँ पर नीचे वन हैंडेड मोड आपको दिया गया है। इस फीचर में एक अच्छी चीज मुझे ये लगी कि आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि इस फीचर को जब आप एनेबल करते हैं तो आपको पूरी की पूरी स्क्रीन को नीचे लेके आना है या फिर सिर्फ नोटिफिकेशन पैनल को आप इसकी मदद से कंट्रोल करना चाहते हैं। सेटिंग्स में डिजिटल वेलबींग के अंदर अगर आप जाते हैं तो यहाँ पर आपको फोकस मोड्स भी मिल जाते हैं। यहाँ पर आप अपने खुद के फोकस मोड्स क्रिएट कर सकते हैं। बेसिकली आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि कौन कौन सी ऐप्स आपकी डिस्ट्रैक्टिंग ऐप्स हैं जो कि जब आप फोकस मोड को एनेबल करेंगे तब आप नहीं यूज करना चाहते हैं। इसको जब आप एनेबल करेंगे तो ये जो ऐप्स हैं एक तरीके से पोज मोड में चली जाएंगी, इसकी नोटिफिकेशंस आपको नहीं आएंगी और इनको आप यूज नहीं कर पाएंगे। और इसको आप शेड्यूल भी कर सकते हैं। अगर आप डेली ऑफिस या कॉलेज जाते हैं तो उस टाइम के ऊपर ऑटोमेटिकली भी फोकस मोड को एनेबल कर सकते हैं। बाय डिफॉल्ट इस फोन में स्टेटस बार में बैटरी परसेंटेज शो नहीं होता है।
उसको भी आप इनेबल कर सकते हैं। सेटिंग्स में बैटरी के अंदर आपको बैटरी परसेंटेज का ऑप्शन मिल जाता है, इसको अगर आप इनेबल करेंगे तो आप देख सकते हैं बैटरी परसेंटेज यहाँ पर शो होना शुरू हो गया है। सेटिंग्स में अगर आप डिस्प्ले के अंदर जाते हैं तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले कलर्स का भी एक ऑप्शन दिया गया है। बाय डिफॉल्ट ये अडेप्टिव के ऊपर सेलेक्टेड है, लेकिन अगर आप चाहें तो इसको नेचुरल के ऊपर सेलेक्ट कर सकते हैं ताकि कलर्स बार-बार चेंज ना हो। अडेप्टिव के अंदर सराउंडिंग्स के हिसाब से आपके फोन के कलर्स थोड़े बहुत चेंज होते रहते हैं। बाकी वॉलपेपर कलर्स का जो ऑप्शन है एंड्रॉइड 12 के अंदर जो आया था वो ऑप्शन भी आपको इस फोन के अंदर दिया गया है। अगर आप वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर जाते हैं, यहाँ पर आप अपना कलर सेलेक्ट कर सकते हैं। कुछ बेसिक कलर्स भी आपको दिए गए हैं, या फिर अगर आपको वॉलपेपर के कलर्स को यूज करना है इस टोगल्स के कलर्स के लिए या फोन के ओवरऑल कलर थीम के लिए, वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। स्क्रोलिंग स्क्रीनशॉट्स का ऑप्शन भी आपको इस फोन में दिया गया है। जब आप एक नॉर्मल स्क्रीनशॉट कैप्चर करते हैं तो आपको यहाँ पर कैप्चर मोड का ऑप्शन मिल जाता है। इसके बाद आप जहां तक चाहें इस स्क्रीनशॉट को एक्सपेंड कर सकते हैं और इस तरीके से एक लॉन्ग विंडो को एक ही स्क्रीन में कैप्चर कर सकते हैं। सेटिंग्स में सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी के अंदर एक बहुत ही अच्छा प्राइवेसी फीचर आपको मिल जाता है, प्राइवेसी डैशबोर्ड का। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपकी कौन-कौन सी परमिशंस को कौन-कौन सी ऐप्स यूज कर रहे हैं। जैसे कि मुझे देखना है कि माइक्रोफोन की परमिशन किस-किस ऐप ने यूज की, यहाँ पर मैं देख सकता हूँ कि कौन-कौन सी ऐप ने यूज किया, कब कब यूज किया, और अगर मुझे कोई ऐसी ऐप मिलती है जिसको मुझे माइक्रोफोन का परमिशन नहीं देना, उसको मैं यहाँ से डिसेबल भी कर सकता हूँ। इस फोन में क्योंकि आपको लेटेस्ट गूगल कैमरा और गूगल फोटोज का वर्जन मिल जाता है तो इसमें फोटोज को आप काफी अच्छे से एडिट भी कर सकते हैं। एडिट के अंदर अगर आप टूल्स के अंदर जाते हैं तो आपको मैजिक इरेजर का एक ऑप्शन मिल जाता है। अगर आपको अपनी फोटो में से कुछ चीजों को हटाना है तो आप बड़ी आसानी से इस तरीके से एक सर्कल क्रिएट कर सकते हैं उसके अराउंड, और फोन जो है ऑटोमेटिकली उस ऑब्जेक्ट को वहां से हटा देगा। काफी ज्यादा अच्छे तरीके से ये काम करता है दोस्तों। यहाँ पर आप देख सकते हैं जितनी भी गाड़ियां सड़क के ऊपर हैं उनको मैं हटा रहा हूं, और अगर आप फोटो को जूम आउट करेंगे तो पूरा क्लीनली वो रिमूव हो जाएंगी। एडिटिंग के लिए एक और अच्छा ऑप्शन यहाँ पर आपको कैमोफ्लेज का दिया गया है। अगर आप चाहें तो किसी सिलेक्टेड एरिया के कलर्स को भी अपनी फोटो में से रिमूव कर सकते हैं। जैसे कि अगर मैं चाहूं तो इस एरिया का जो ग्रीन कलर है वो मुझे रिमूव करना है, उसको बस मुझे सेम तरीके से सेलेक्ट कर देना है और उस पार्ट का जो एरिया है फोटो का वो यहाँ पर ब्लैक एंड व्हाइट में चेंज हो जाएगा, सारे कलर्स वहां से रिमूव हो जाएंगे। एक और बहुत यूजफुल फीचर यहाँ पर एडिटिंग में टूल्स के अंदर आपको अनब्लर का दिया गया है दोस्तों। अगर आपके पास कोई पुरानी फोटो है या कोई ऐसी फोटो है जिसमें थोड़ा सा ब्लर आ गया और आपके पास उसका कोई बैकअप नहीं है तो आप अनब्लर कर सकते हैं उस फोटो को, उस फोटो को शार्प कर सकते हैं इस अनब्लर फीचर की मदद से। हालांकि अभी के लिए मेरे पास कोई ऐसा फोटो नहीं है, लेकिन ये फीचर भी काफी अच्छे से काम करता है। ये जो लेटेस्ट गूगल कैमरा का ऐप है इसमें वीडियोस के अंदर अगर आप जाते हैं तो इसमें स्लो मोशन और टाइम लैप्स के अंदर स्विच करना भी काफी आसान है। जब आप नॉर्मल वीडियो मोड में हैं यहाँ पर ही आपको स्लो मोशन और उसकी सेटिंग्स और टाइम लैप्स और उसकी सेटिंग्स, ये सारे ऑप्शंस डायरेक्टली मिल जाती हैं। यहाँ पर आपको नाइट साइट मोड भी दिया गया है, मतलब कि नाइट मोड भी दिया गया है। और इसके अंदर एक अच्छी चीज ये है कि अगर आप सेटिंग्स में जाते हैं तो आपको एस्ट्रो फोटोग्राफी के लिए भी एक मोड दिया गया है। बाय डिफॉल्ट वो ऑटो मोड के ऊपर रहता है। अगर आप स्टार्स को कैप्चर करना चाहते हैं वो चीज़ भी आप इस फोन के अंदर कर सकते हैं। अगर आप पोर्ट्रेट फोटोज इस फोन में कैप्चर करते हैं उसको भी आप काफी अच्छे से इस फोन में कस्टमाइज कर सकते हैं। अगर आप एडिट के अंदर जाते हैं तो यहाँ पर टूल्स के अंदर आपको पोर्ट्रेट मोड के लिए स्पेशली कुछ features मिल जाते हैं, जैसे कि पोर्ट्रेट ब्लर का ऑप्शन है, बैकग्राउंड में कितना ज्यादा ब्लर है उसको चेंज कर सकते हैं। पोर्ट्रेट लाइटिंग का ऑप्शन है, अगर आपको एक लाइटिंग इफेक्ट ऐड करना है अपनी फोटो के अंदर, इस तरीके से फेस को डिटेक्ट करता है फोन और फेस के ऊपर एक अलग से लाइट आ जाती है, उसको आप ऐड कर सकते हैं। उसी के साथ अगर आप चाहें तो कलर फोकस भी चेंज कर सकते हैं। बेसिकली अगर आप चाहते हैं सिर्फ फोकस वाली चीज में कलर्स रहें वो भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं, बैकग्राउंड को पूरा ब्लैक एंड व्हाइट कर सकते हैं। ये लेटेस्ट जो गूगल कैमरा वाला ऐप है इसमें एक और चीज मुझे बहुत अच्छी लगी, जब भी आप कोई फोटो कैप्चर करते हैं और स्क्रीन के ऊपर टैप करते हैं तो आपको काफी अच्छे से यहाँ पर कंट्रोल्स मिल जाते हैं। जैसे कि अगर आपको कलर टेम्परेचर चेंज करना है वो यहाँ से चेंज कर सकते हैं, अगर आपको एक्सपोजर को चेंज करना है वो भी यहाँ से चेंज कर सकते हैं। उसी के साथ यहाँ पर कंट्रास्ट को कम या ज्यादा करने का ऑप्शन भी डायरेक्टली मिल जाता है। चलिए दोस्तों अभी के लिए इस वीडियो में यही था। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और मुझे बताइएगा नीचे कमेंट्स में कि आपको कौन सा फीचर सबसे ज्यादा अच्छा लगा। चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आप ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखना चाहते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।